अंबाला में आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा प्राप्त होने और दिल्ली में विजय प्राप्त होने पर आम आदमी पार्टी द्वारा एक रोड शो निकाला गया। ये रोड शो अंबाला छावनी में टांगरी नदी के पास आम आदमी पार्टी दफ्तर से शुरू हुआ और छावनी के मुख्य क्षेत्रों से निकाला गया। इस रोड शो की अध्यक्षता हरियाणा की संयोजक चित्रा सरवारा ने की। इस मौके पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता भारी संख्या में मौजूद रहे।
आज एक बहुत खुशी का दिन है आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं के लिए, समर्थकों के लिए। आज आम आदमी पार्टी गुजरात चुनाव के बाद देश में आज एक राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल कर चुकी है और आज की जो हमारी विजय संकल्प यात्रा है, आज इस यात्रा के माध्यम से हम सभी जनता का, सभी देशवासियों का, सभी कार्यकर्ताओं का, हमारे सभी शुभचिंतकों का आभार व्यक्त करते हैं, उन्हें शुभकामनाएं देते हैं। आज आम आदमी पार्टी देश की यंगेस्ट पार्टी है जो एक राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा ले लिया है, जिसने दस साल के अंदर ये दर्जा प्राप्त करना, दो स्टेट्स में अपनी सरकार बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ा मुकाम है जो आम आदमी पार्टी ने अचीव किया है।
एम एस पी की गारंटी को लेकर पंजाब के हुसैनीवाला से शुरू हुई किसानों की मशाल यात्रा बहादुरगढ़ के पुराना बस स्टैंड पहुंची और एक बार फिर से दिल्ली की टिकरी बॉर्डर पर किसान इकट्ठा होने शुरू हो गए। आपको बता दें कि पुराना बस स्टैंड से पंजाब, राजस्थान और हरियाणा के हजारों किसान पैदल मार्च कर टिकरी बॉर्डर के किसान धरना स्थल तक मशाल यात्रा लेकर जाएंगे और वहां से फिर नए आंदोलन का बिगुल भी बजेगा।
पगड़ी संभाल जट्टा किसान संघर्ष समिति हरियाणा ने जो फिरोजपुर का जिला है, हुसैनीवाला गांव है जहां शहीद आजम सरदार भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव का अंतिम संस्कार हुआ था, बॉर्डर के इलाके से ये मशाल यात्रा शुरू की थी और ये तेरह दिनों लगातार हरियाणा के विभिन्न जिलों से घूमती हुई, गांव से गुजरती हुई, एक सौ सत्तर सभाएं करती हुई आज ये यात्रा बहादुरगढ़ पहुंची है। ये टिकरी बॉर्डर के स्टेज तक जाएगी। एम एस पी की मांग व संपूर्ण कर्जा मुक्ति की मांग को लेकर एक बड़ा आंदोलन लड़ेंगे, क्योंकि एम एस पी किसान के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज किसान का मंडियों के अंदर शोषण हो रहा है और किसान कर्ज की मार के नीचे है। सरकार की नीति के कारण कर्ज चढ़ा हुआ है। हम चाहते हैं भी किसान को टैक्स मुक्त डीजल दिया जाए खेती के लिए।
प्रदेश में सरकार द्वारा बनाए जा रहे आयुष्मान कार्ड को लेकर ग्रामीण स्तर पर जिला प्रशासन के आदेश पर स्वास्थ्य विभाग, आंगनबाड़ी वर्कर और आशा वर्कर लोगों के आयुष्मान कार्ड बनवा रही हैं और आने वाली समस्याओं को दूर भी किया जा रहा है। वहीं गांव सांदल खुर्द में पचास आयुष्मान कार्ड बनाने का एक दिन में लक्ष्य रखा गया है। वहीं आयुष्मान कार्ड के लाभार्थी लोगों ने कहा कि अब इलाज के लिए उन्हें परेशान नहीं होना पड़ेगा। साथ ही प्रधानमंत्री का धन्यवाद भी किया।
और मेरा आयुष्मान कार्ड बना है। सरकार ने ये बहुत अच्छी योजना निकाली है ताकि हमारा इलाज हो जाए। किसी के पास पैसे ना हो तो ये हमारा सरकार ने ये योजना बनाई है कि इसके तहत हमारा इलाज हो सके।
हम्म। तो पहले जिस प्रकार से परेशानी रहती थी अब
पहले बहुत परेशानी रहती थी, सिविल में भी पैसे लगते थे और अब ये परेशानी मेट दी है सरकार ने।
हम्म, तो अब तो किसी भी हॉस्पिटल में इलाज करा पाओगे?
हाँ, आप किसी भी हॉस्पिटल में इलाज करवा सकते हैं हम, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, दिल्ली हो या सोनीपत हो, कहीं भी हो।
पुरानी पेंशन नीति की बहाली की मांग को लेकर विभिन्न विभाग के कर्मचारियों द्वारा संघर्ष समिति के बैनर तले उपायुक्त कार्यालय में रोष प्रकट किया गया। साथ ही अपनी मांगों को लेकर सरकार के नाम डी आर ओ को ज्ञापन सौंपा गया और मांगे पूरी न होने पर छब्बीस फरवरी को एक बड़े आंदोलन की चेतावनी दी गई।
ये पेंशन बहाली संघर्ष समिति दो हज़ार अठारह में पेंशन के लिए पुरानी पेंशन की हमारी मांग है कर्मचारियों की, और लगभग सवा दो लाख कर्मचारी हमारे जो है हरियाणा में इससे अफेक्टेड है। न्यू पेंशन स्कीम में आपने देखा होगा न्यूज के माध्यम से भी कि उसमें पेंशन नहीं है, नामात्र पेंशन है, किसी की अठारह सौ है, किसी की सात सौ है, किसी की एक हजार है। तो उसमें पेंशन कम होने के साथ उसके मतलब बहुत बड़े दुष्प्रभाव हैं, जिसके लिए हमने आज जो है डी सी महोदय को ज्ञापन दिया है। एक तो मुख्यमंत्री जी के नाम, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में, झारखंड में, पंजाब में जो है ऑलरेडी जो है वो लोग कर चुके हैं वहां की सरकारें। तो हम चाहते हैं कि सी एम साहब यहाँ भी जो है संज्ञान लें और पुरानी पेंशन लागू करें।
चरखी दादरी में पंचायत चुनाव लड़ने वाली आशा वर्कर्स को सरकार द्वारा पद से हटाने का निर्णय सहित समझौते के बाद भी मांगों को लागू नहीं करने के विरोध में आशा वर्कर्स ने सड़कों पर उतरते हुए रोष प्रदर्शन किया। साथ ही सत्ताईस दिसंबर को विधानसभा का घेराव करने और आंदोलन की चेतावनी देते हुए सी एम के नाम तहसीलदार को ज्ञापन सौंपा।
सर, हमारा दो हज़ार अठारह में सरकार के साथ समझौता हुआ था, उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारा हजार रुपए के दो हजार रुपए किए थे। सरकार ने फिर हमारा पचास परसेंट पैसा काट दिया इंसेंटिव का, एक तो उस मांग को लेके। दूसरा, हमारे ये जो पंचायती चुनाव हुए हैं इसमें हमारे काफी वर्करों ने ये चुनाव लड़ा और उन्होंने जीत भी हासिल की है। सरकार हमें एक तरफ कहती है कि आप कर्मचारी नहीं हो, आप परियोजना कर्मी हो, आप एक समाज सेविका हो, और दूसरी तरफ हमें कहती है कि आप इससे इस्तीफा दीजिए, इसका विरोध में। और तीसरी, हमारी कुछ मांगे लटकी हुई पड़ी हैं उनको लेके और हमसे अनाप शनाप काम जो करवाया जा रहा है, इन सब मांग मुद्दों को लेके आज पूरे हरियाणा के अंदर हमने डी सी के माध्यम से ज्ञापन दिया है। अगर सरकार हमारी इस मांगों के ऊपर गौर नहीं करती तो सत्ताईस तारीख को पूरे हरियाणा के आशा वर्कर पंचकुला में जाके विधानसभा का घेराव करेंगे और इसका के लिए सरकार तैयार रहे।
Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।